आप देख रहे हैं saugandh tv, सौगंध वतन की।
सबसे पहले ये जानकारी करना होगा सनातन है क्या, उनके इस समय से बहुत परे है। सबको जीने का अपना अलग अलग धर्म है, मानने का धर्म है। कोई मुसलमान मान रहे हैं अपना धर्म को, हम अपना मान रहे हैं। ये सनातन में क्या है? वस्तु जिससे हृदय और मनसा को इसे शांति मिले। पहले सनातन में उनकी मनसा जो खराब हो गया उसको कौन ठीक कर सकता है? वह एक भड़काऊ करने का व्यवस्था उनके यहाँ है। उनको एक सोचते हैं कि कुछ ऐसा मैं बोल दूं जिससे कि मेरा एक मुस्लिम वोट हो या ईसाई वोट मेरे साथ हो जाए। जब तक कला को नहीं जानेगा तो कहाँ से बताएंगे कि सनातन है क्या।
नमस्कार, मैं हूं तुषार और आप देख रहे हैं saugandh tv. सनातन धर्म को खत्म कर देना चाहिए। अब ये बयान आया है साउथ के एक्टर प्रकाश राज का। उन्होंने पूरी तरह से Udaynidhi Stalin के बयान का समर्थन किया है और उन्होंने भी ये दोहराया है कि सनातन को ख़त्म कर देना चाहिए। अब ये लड़ाई जो है द्रविड़ वर्सेस सनातन हो चुका है। अब हम बात करेंगे लोगों से और जानेंगे कि क्या ये लड़ाई धर्म की अब आ गई है। आपको क्या लगता है?
सबसे पहले ये जानकारी करना होगा सनातन है क्या, उनके इस समय से बहुत परे है। सनातन मीन्स एक कोई एक नहीं हुआ। सनातन में सब अपना अपना मजहब है, अपना अपना धर्म है, सबको बांट दिया है। केंद्र बिंदु एक है, लेकिन अगर कोई कहता है सनातन नहीं है, धर्म है, धर्म है। सबको जीने का अपना अलग अलग धर्म है, मानने का धर्म है। कोई मुसलमान मान रहे हैं अपना धर्म को, हम अपना मान रहे हैं। ये सनातन में क्या है? वस्तु जिससे हृदय और मनसा को इसे शांति मिले, पहले सनातन में। दूसरा बात इसमें क्या है, जो वो कह रहे हैं कि सनातन है क्या, वो जाने नहीं, जबकि उनके पूर्वज सनातन से ही जन्म लिया है। जिस जिसका अंत, जिसको उदय ही बहुत पहले हुआ है, अवस्था कहाँ से उसका? ये तो एक रूमर बना दिया क्राइम करने के लिए या बांटने के लिए समाज को, अपने वोट के लिए जो ये बनाए हैं। देखिए धर्म क्या है, धर्म सबको जीने का अपना धर्म है, सबको अपना, अपने अपने गुरु हुए, अपने अपने मजहब चलाए। सनातन अपना हिंदू मान लिए। हिंदू धर्म एक आस्था है, आस्था का विषय क्या है? कोई हनुमान से प्रेरणा लिया, कोई काली से प्रेरणा लिया, कोई माँ माँ बाप से प्रेरणा लिया। धर्म का, धर्म का ज्ञान किसने दिया? गुरु।
माता पिता मित्र, जो समाज होता है, समाज में बंधे हुए हैं, समाज को बांधने के लिए एक धर्म बनाया। कहीं भी
लेकिन लेकिन उनका कहना है कि जो सनातन धर्म है वो आज भी पुरानी रूढ़िवाद में अटकी हुई है, वहाँ भेदभाव बहुत है सनातन धर्म में। ये इस चीज़ को वो पॉइंट आउट कर रहे हैं और कह रहे हैं कि जो द्रविड़ संस्कृति है यहाँ पे हर लोगों को बराबर की यहाँ पे हिस्सेदारी, जिम्मेदारी सब ऐसे मिलता है, लेकिन सनातन में ये चीज़ नहीं है।
देखिए, हाँ देखिए, यह सनातन में जो द्रविड़ कहते हैं, पहले द्रविड़ की उत्पत्ति कहाँ से हुआ है? सबका जैसे हन धातु से उत्पन्न हुआ है, हिंदू शब्द हन धातु है, हन माने होता लड़ने वाला। जैसे उत्पाद्य सृजित उत्पन्न, ये रामभद्राचार्य का पहला व्याख्यान था, अपने गुरु को दिए थे, उत्पाद्य सृजित उत्पन्न। उत्पन्न कहाँ से हुआ है? जब आर, यहाँ दो शब्द आए, आर्य और अनार्य। सबसे पहले भारत का मेन वासी है आर्य और अनार्य। जो आए हुए हैं वो अनार्य में, जो हमारे वनवासी हैं वो रहे धर्म के रखे हुए हैं। कोई कुछ माना, कोई कुछ माना, लेकिन वो कैसे नहीं मानेंगे? उनकी मनसा जो खराब हो गया उसको कौन ठीक कर सकता है? वह एक भड़काऊ करने का व्यवस्था उनके यहाँ है। उनको एक सोचते हैं कि कुछ ऐसा मैं बोल दूं जिससे कि मेरा एक मुस्लिम वोट हो या ईसाई वोट मेरे साथ हो जाए। उनका सनातन अलग है, हमारा सनातन अलग है। सनातन को एक हिंदू रीति रिवाज में बांध दिया है। उनकी भी अपनी कला है। जब तक कला को नहीं जानेगा तो कहाँ से बताएंगे कि सनातन है क्या?
तो आपका कहना है कि जो सनातन धर्म है इसमें कुछ लोग बाहर से आए हैं जो आर्य हैं और जो आर्यंस भी कहा जाता है, और कुछ यहीं के हैं जो यहाँ के जो वनवासी है एक वो है। तो सी आपका यही कहना है।
हाँ, आर्य और अनार्य दोनों धर्म से जुटा है, हिंदू मतांतर से।
आर्य आप आर्यंस को कह रहे हो जो बाहर से आए हैं, आप उनको कह रहे हैं?
हाँ, जो वो आए हैं और वो भी धर्म से ही जुटे हुए हैं, वो सनातनी धर्म से जुटा हुआ है। ये नहीं, ये तो बहुत कालांतर में सब विभेद हुआ है, मतांतर हुआ है आपस में।
लेकिन लेकिन कई तथ्य ये बताते हैं कि जो आर्यन से जो बाहर से आए हैं वो ईरान के तरफ से आए हुए लोग हैं और यहाँ के जो मूल निवासी है वो यहाँ के वनवासी थे।
वनवासी, हाँ। अब देखिए, देखिए पहले जो है भारत कहाँ तक था?
इस बात से आप सहमत हैं?
ईरान भी भारत के अंदर था, अफगानिस्तान भी भारत में था, अखंड भारत था।
जी, अखंड भारत का जो
अगर वो नहीं था तो रावण का बहन की शादी कैसे उधर हुआ था, शूर्पणखा का?
बहुत से ऐसी मुस्लिम कंट्री है जहाँ के रामायण की ए, पूरे रामलीला मंचन मुसलमान इलाके में होते हैं, कई देश ऐसा है। तो कैसे मतलब धर्म आज से है? सबसे पहले सृष्टि कहाँ से? ये तो बहुत अंतर में हुआ है। सृष्टि कौन है? माँ काली, सरस्वती, लक्ष्मी, तीन सब है, चतुर्भुजी अष्टभुजी। उसी से ब्रह्मा विष्णु महेश के हुआ।
तो राजनीति में इसका प्रयोग करना, जैसे प्रकाश राज है, उदय Udaynidhi Stalin है, ये सब तमिलनाडु के, ये सब वहाँ के नेता लोग हैं, तो आपको लगता है कि इस तरह से राजनीति में धर्म को लाना उचित है?
देखिए, उनका सोच एक ही है कि अगर मैं ये कुछ बोल दूंगा तो हमारे जो कुछ वोट हैं वो मानेंगे कि हम हिंदू के खिलाफ बोल रहे हैं।
यही आ, यह यही आरोप लगता है भाजपा पर भी। भाजपा पर यह आरोप लगता है कि वो हिंदू के समर्थन में कुछ बयान देते हैं और उसके बाद मुस्लिम विरोधी बयान ज़्यादा देते हैं, जिस वजह से उन्हें भी बहुसंख्यकों का वोट हासिल हो। क्या ये चीज़, ये आरोप सही है?
नहीं, मुसलमान के विरुद्ध कहीं नहीं बोला है, कहीं दिखा दे प्रमाण।
बहुत सारे नेता हैं जो भाजपा के हैं जिन्होंने बहुत विरुद्ध में बयान दिए हैं।
नहीं नहीं नहीं, मुसलमान के विरोध कोई भी अच्छे नेता है कोई भी नहीं बोला है। अगर कोई संगठन बनाया है तो सब जोड़ने की कोशिश किया है, सब जोड़ा है। ये नहीं कि जैसे एक माला के बनाने के लिए सभी मनके को और और दाने को मिलाकर एक माला बना देते हैं। हिंदू क्या रहा है, सबको जोड़ा है। जैसे ब्राह्मण जो है, ब्राह्मण एक बदनाम भलो है कि ये सबको धर्म में बांटा है, ब्राह्मण एक सबको बांध के चला है।
चलिए मैं इसी से जुड़ा एक और सवाल पूछ लेता हूँ, जल्दी से इसका जवाब दीजिएगा आप, कि जो भेदभाव है, वर्ण व्यवस्था, आप उस पर क्या सोचते हैं? ये सही था, गलत है, क्या है आप?
देखिए, वर्ण व्यवस्था जो हुआ अपने कर्म आधार पर हुआ, जो जैसे जैसे किए वैसे वैसे अपना हुआ।
क्या आज के वक्त में ये होना चाहिए?
नहीं, अगर पंडित जी हो के भी अगर वो चा, चामकार के काम कर रहे हैं तो वो उपाधि मानक है। अगर कोई भी कोई भी समाज से अगर आचार्य या या वाचस्पति बृहस्पति की डिग्री मान्य मिलता है तो वो पंडित पहले लिखते हैं। ये नहीं है विद्या ददा, विद्या का ही जो उपार्जन कर ले, जो ब्रह्म को जान ले, जो ब्रह्म जाने नहीं तो फिर कहाँ से बता सकता है। मेन तो यही है जड़।
तो मतलब मैं मान के चलूँ कि आज के वक्त में, जैसा आप कह रहे हैं कि आज के वक्त में जो जिस चीज़ की भी विद्या हासिल करना चाहे, जो काम करना चाहे कर सकता है। अब इसमें वर्ण व्यवस्था की ज़रूरत नहीं है इस समाज को इस समय।
देखिए, पहले विभक्त हुआ, अब ये पंडित जी ही लोग बदनाम है कि ये काम कर रहे हैं, लेकिन सबके जोड़ा कि नहीं, नाई के भी जोड़ दिया धर्म में, धोबी को भी जोड़ लिया, भाई विवाह में होना चाहिए, ढोल बजाने जो चाहिए है, जिसको है फकीर को भी जोड़ा है, कई विधान में उसकी जरूरत पड़ा है।
पासवान को भी जोड़ा है कि जो ग्रह ना कटे उसको खिला दे, सब ग्रह कट जाए। कहाँ छूत माना है वो? हम एक जगह बैठे हैं, एक जगह बैठ के एक समा बांधे हैं। अब तो वो विषयांतर करके कुछ आदमी हमें भी किए हैं। हमरा क्या था? खट कर्म और नौ कर्म। रिजु तपस्वी संतुष्ट सुचिदानो जितेंद्रिय दानी दाता दयालु सब ब्राह्मण नौमी गुण। ये नौ गुण था ब्राह्मण का। दान लेना, दान देना, जग करना, जग कराना, वेद पढ़ना, वेद पढ़ाना, संतुष्ट और थोड़ा गर्म मियाज भी। जो साधक होता है, साधक क्या है? जो दसों ज्ञानेंद्री को साध दे। कबीरदास कहा है, बारह बरस सैया संग सोए जन्मक बांझी कहा है, एक रात देवरा संग सोए नौ बेटा जन्माए।
चलिए, तो मैं आपकी इस बात से एक चीज़ तो समझ गया कि सनातन धर्म क्या है, आपने इसकी अच्छी व्याख्या की है। तो जैसे कि आपने देखा, हमने बात की और बात करके एक चीज़ तो जाना कि सनातन का असली मतलब क्या है, इन्होंने बताया। और आज के 21वीं शताब्दी में वर्ण व्यवस्था जैसी चीज़ों की ज़रूरत नहीं, इन्होंने कहा। और ये बात एक बदलते हुए समाज की निशानी भी है। तो जैसा साउथ के जो एक्टर्स हैं या फिर जो उधर के नेता लोग जो कह रहे हैं कि द्र-, द्रविड़, द्रविड़ समाज में वहाँ पे समाज बदल रहा है, लेकिन सनातन धर्म में समाज बदलता नहीं है। तो इस चीज़ का ये एक तरह से जवाब भी देखा जाएगा कि ऐसा नहीं है, सनातन धर्म भी बदल रहा है और ज़रूरत के हिसाब से हर चीज़ में बदलाव आ रहा है और ये प्रोग्रेसिव बदलाव है। मैं था कैमरा पर्सन अंकित के साथ तुषार, saugandh tv।
आप देख रहे हैं saugandh tv, सौगंध वतन की।